जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। जैसा कि आप देख रहे हैं, रेलवे group d विद्यार्थी जो भी हैं उनको बताया गया है सभी BOARD में कि एक सीट पर कितना अभ्यर्थी फॉर्म डाले हुए हैं एक सीट के लिए, तो आप लोग इसे समझें। बहुत सारे यूट्यूबर के द्वारा बताया गया है, फिर भी ये जो मैं एनालिसिस कर रहा हूँ ये सबसे अलग होगा और आप समझेंगे किस जोन में आप हैं, किस आरआरबी में बढ़े हैं, किस आरआरसी में आप डाले हुए हैं, तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। सबसे पहले एक बात बता दें कि अभी वर्तमान समय में जब ये आप 19 में फॉर्म डाले हुए थे, यानी कि 2019 में, उस समय से लेकर अभी ये 22 चल रहा है, यानी कि तीन साल हो गया। इस तीन साल के दौरान बहुत सारा ऐसा स्टेट है या बहुत सारे ऐसे जगह हैं या केंद्र गवर्नमेंट की माने या राज्य गवर्नमेंट की माने या बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो पढ़ाई छोड़ चुके हैं और बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो थोड़ा सा भी पढ़े पढ़ते थे तो उनका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो गया। तो इस बात को आप समझें कि आपका जो भी फॉर्म गिरा हुआ है टोटल वैकेंसी के कंपेरिजन, उसमें आपको मात्र और मात्र 40% ही या 60% मैक्सिमम मान सकते हैं कोई कोई, तो आप 60% मान के चलें। लेकिन यदि उपस्थिति वगैरह सब कुछ देखिएगा तो मात्र 50% ही स्टूडेंट उपस्थित होंगे। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अभी एनटीपीसी का एग्ज़ाम है, अगर एनटीपीसी का भी एग्ज़ाम यदि फाइनल हो गया रहता तो इसमें उपस्थिति और कम हो जाती। तो इसलिए आप अपना जी जान लगा देंगे ताकि ये आपके लिए अंतिम मौका है, शायद फिर ये मौका न मिले। तो थोड़ा सा आप जो Exam Tour चैनल है उस पर यदि आप नहीं जुड़े हुए हैं तो ज़रूर जुड़ जाएं और देखेंगे। और एक बात जानेंगे कि मेरे द्वारा जो लगातार वीडियो डाला गया है उस बुक सबको थोड़ा सा अध्ययन कर लेंगे। और एक टीसीएस का जो क्वेश्चन बैंक है जो करंट अफेयर के ले, अफेयर को लेकर, उसको ज़रूर पढ़ेंगे, क्योंकि उससे बाहर करंट अफेयर आएगा तो आप बना लेंगे, लेकिन अधिकतर प्रश्न संभावित है कि वहाँ से ही पूछा जाए जो पूछने लायक होगा, और कुछ करंट अलग से आ सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बता दें किस BOARD में एक सीट पर कितना स्टूडेंट है, इसको समझेंगे। सबसे पहले देखिएगा नॉर्थ सेंट्रल रेलवे यानी कि इलाहाबाद। इलाहाबाद की बात करेंगे तो यहाँ पे टोटल वैकेंसी की बात करेंगे तो सैंतालीस सौ तीस वैकेंसी है, लेकिन टोटल फॉर्म कितना भरा गया है तो आप जानते हैं नौ लाख ग्यारह हज़ार बेरासी फॉर्म भरा गया है, यानी कि नौ लाख फॉर्म गिरा हुआ है। तो एक सीट पर कितना स्टूडेंट हुए, तो एक सीट पर एक सौ बानवे स्टूडेंट हो रहे हैं। तो ऐसा आपको नहीं सोचना है, एक सौ बानवे स्टूडेंट हो रहे हैं, लेकिन जब आप यहाँ पे जाइएगा तो लगभग सौ विद्यार्थी ऐसे होंगे जिनके साथ आपका प्रॉपर एक तरीका से देखा जाएगा तो पढ़ने वाले सौ स्टूडेंट होंगे। उस उसमें भी अगर सिंसियर तरीका से देखा जाए, पढ़ते सब कोई हैं, लेकिन सबसे थोड़ा सा अलग आप पढ़िएगा तो आपका रिजल्ट अलग होगा।
हंड्रेड परसेंट होगा। मैं इसलिए क्यों कह रहा हूँ कि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है उसको नहीं जानते हैं, लगातार पढ़ते रहते हैं। लेकिन आपको सिलेबस के अनुसार यदि आप तैयारी थोड़ा भी किए हैं, अगर अभी तक भी आप नहीं किए हैं फिर भी दस दिन मेहनत कर रहे हैं, तो आप उस परिश्रम के अनुसार आपको भी स्थान मिल सकता है, इसलिए सोचना नहीं है। तो यहाँ पे देखिएगा तो एक सौ बानवे विद्यार्थी एक सीट पर है। उसके बाद नॉर्दर्न रेलवे यानी कि न्यू दिल्ली की बात करेंगे तो वहाँ पे टोटल वैकेंसी की बात की जाएगा, किया जाएगा तो तेरह हज़ार एक सौ तिरपन वैकेंसी है, लेकिन वहाँ फॉर्म कितना गिरा है तो उन्नीस लाख सैंतीस हज़ार दो उनतीस फॉर्म गिरा हुआ है, यानी कि उन्नीस लाख सैंतीस हज़ार दो सौ उनतीस फॉर्म गिरा हुआ है, सात सौ उनतीस। उसके बाद देखेंगे एक सीट पर तो एक सौ चौवालीस स्टूडेंट एक सीट के लिए लड़ाई करेंगे, यानी कि एक सीट पर उनका उतना स्टूडेंट के साथ आपको देखना पड़ेगा। आगे आइएगा तो नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे की बात करेंगे यानी कि गोरखपुर, तो टोटल वैकेंसी की बात करेंगे तो चार हज़ार दो वैकेंसी है, लेकिन कुल फॉर्म की बात करेंगे तो आपको बता दें छः लाख बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस फॉर्म गिरा हुआ है। एक सीट पर एक सौ पचपन स्टूडेंट फाइट करेंगे, यानी एक सीट के लिए एक सौ पचपन अभ्यर्थी रहेंगे इसके लिए। लेकिन इससे आपको टेंशन नहीं लेना है। सबसे पहले बता दें कि अब वर्तमान समय में अंतिम जो दस दिन है उसके लिए आपको क्या करना है, तो इस बात को गांठ बांध के रख लें कि अभी केवल रिवाइज करना है और प्रतिदिन एक सेट प्रैक्टिस लगाना है। इससे होगा क्या कि आप समझते हैं कि मैं जितना ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ सके उससे कुछ नहीं होगा। प्रतिदिन अगर एक सेट लगाते हैं उसमें आपको 10 से 15 क्वेश्चन नया मिलता है तो उसको आप याद करेंगे और इससे पहले जो पढ़े हैं उसे रिवाइज करेंगे। एक बात और बता दें, अभी आपको रीजनिंग और मैथ्स और जीके जीएस सबको पढ़ना है, किसी भी सेक्शन को छोड़ना नहीं है, तो आप सभी पढ़ेंगे लेकिन रिवीजन ज़्यादा करेंगे। चलिए आगे आते हैं तो नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे की बात करेंगे तो जयपुर चले जाएंगे और यहाँ पर सीट की संख्या है बावन सौ उनचास यानी कि पाँच हज़ार दो सौ उनचास, लेकिन कुल फॉर्म की बात करेंगे तो नौ लाख इकसठ हज़ार सत्ताईस फॉर्म गिरा हुआ है, तो एक सीट के लिए एक सौ तिरासी अभ्यर्थी फाइट करेंगे। आगे आइएगा तो वेस्ट, वेस्ट सेंट्रल रेलवे की बात करेंगे यानी कि जबलपुर में चले जाइएगा तो वहाँ चार हज़ार उन्नीस वैकेंसी है, लेकिन कुल फॉर्म कितना गिरा हुआ है तो पाँच लाख बेरासी हज़ार पाँच सौ नवासी फॉर्म गिरा हुआ है। एक सीट पर एक सौ इकतीस अभ्यर्थी हैं। सबसे कम की बात की जाएगा, किया जाएगा तो वेस्टर्न रेलवे यानी कि मुंबई में गिरा हुआ है। मुंबई में कुल सीट दस हज़ार सात सौ चौंतीस है। यदि फॉर्म की बात कीजिएगा कितना गिरा हुआ है तो नौ लाख नब्बे हज़ार चार सौ सत्तर फॉर्म गिरा हुआ है, लेकिन एक सीट के लिए बानवे अभ्यर्थी हैं, सबसे कम यही है। यहाँ जिस अभ्यर्थी का है वह थोड़ा सा अच्छा से मेहनत करेंगे तो आपका सीट कंफर्म होगा। और एक बात बता दें कि जो भी अभ्यर्थी हैं अब हमेशा, जैसा कि आप जानते हैं रेलवे के द्वारा बोला गया है और नोटिस भी आया था कि आपका यदि कुल सीट की अपेक्षा यदि विद्यार्थी नहीं जुड़ते हैं तो अंक को थोड़ा सा नीचे करके पुनः लिया जाएगा। वेटिंग लिस्ट का झंझट समाप्त करके आप यदि नहीं ज्वाइन करते हैं तो तुरंत नीचे घटाकर अगला व्यक्ति को मौका दिया जाएगा। ये अच्छी बात है। तो इसलिए आप कहीं से भी फॉर्म गिराए हुए हैं तो थोड़ा भी ये ना सोचें कि मेरे यहाँ इतना अभ्यर्थी एक सीट के लिए है, उससे कुछ नहीं होगा, बस आप तैयारी करते जाएं। अब आएंगे साउथ ईस्टर्न रेलवे की बात करेंगे, यानी कोलकाता की बात करेंगे तो उनचास सौ चौदह वैकेंसी है, एक सीट पर एक सौ अभ्यर्थी फाइट कर रहे हैं। वहीं चल जाइए आप साउथ ईस्ट ईस्ट सेंट्रल रेलवे यानी कि बिलासपुर चले जाइए तो वहाँ एक सीट पर सत्तर, एक सौ सत्तर अभ्यर्थी फाइट करेंगे। तो आप एक सौ सत्तर देख रहे हैं, लेकिन उसको फिफ्टी परसेंट सभी जगह फिफ्टी परसेंट कर दीजिएगा। और पढ़ने वाले विद्यार्थी का संख्या में आप देखिएगा तो केवल और केवल सभी आप देख सकते हैं, यहाँ पे वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। और एक मेरा अभी रणनीति बताया जाएगा, उस रणनीति पर यदि आप चलते हैं तो आपका एक सीट कंफर्म हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। सबसे पहले देखेंगे कि rukmini_prakashan के द्वारा जो वॉल्यूम फोर लाया, वॉल्यूम फाइव लाया गया है, यदि वह आपके पास होगा तो उसे ज़रूर पढ़ेंगे, क्योंकि आपका जो एजेंसी है एग्ज़ाम कंडक्ट कराने वाला वह एजेंसी है टीसीएस। और एक बात बता दें, कोई भी प्रश्न कहाँ से लाएगा, कुछ ना कुछ प्रश्न रिवाइज होगा, क्योंकि ऑलरेडी उतना शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है एनटीपीसी सीबीटी वन सीबीटी टू, तो इसलिए आप उस प्रश्न को अच्छा तरीका से बार बार पढ़ने का काम करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, और जहाँ भी आप देख रहे होंगे सौ प्लस स्टूडेंट, तो वहाँ आप एक सीट पर फिफ्टी स्टूडेंट मान के तैयारी करें, यानी कि एक सीट पर पचास स्टूडेंट हैं और उसमें आपको फाइट करना है। और एक बात बता दें, आपको संपूर्ण सीट से मतलब नहीं है, केवल और केवल एक सीट से मतलब है। इस बात को ध्यान में रखते हुए यदि आप तैयारी करते हैं, आप लगातार तैयारी कर रहे हैं, तैयारी एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसका कोई अंत नहीं होता है। क्योंकि आप भी जानते हैं कि जनरल कंपटीशन की तैयारी करने वाले विद्यार्थी का कोई सीमा नहीं है। जिस दिन आपका फाइनल सिलेक्शन हो गया उस दिन से तैयारी भी आपका फाइनल हो गया। यदि आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ तो पुनः आप जीरो से ही तैयारी करते हैं, क्योंकि इसका कोई लिमिट नहीं है। इसलिए आप लोग हताश निराश न हो और अच्छा से रिवीजन करें, केवल और केवल रिवीजन करें और अपने आप को समझें कि जो भी आप अंक ला रहे हैं वह बेस्ट है आपके लिए। और जिन विद्यार्थी को इसके बावजूद भी कोई सजेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे। एक बात और बता दें, यदि इसके बावजूद भी आपको लगे कि करंट में समस्या है, रीजनिंग में समस्या है, या मैथ्स में समस्या है, या जीके जीएस किसी भी पार्ट में समस्या है, या साइंस में समस्या है, या न्यूमेरिकल में समस्या है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे, उसको मैं आपको तुरंत सॉल्व करने का प्रयास करूंगा। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।